सभी को नमस्कार, मैं राजकुमार विश्वकर्मा। भ्रष्टाचार की कहानियाँ देखते देखते और सुनते सुनते काफ़ी वक्त बीत गया, लेकिन जब बात आती है कार्यवाहियों की तो कितनी कार्यवाहियाँ की जाती हैं ये बड़ा दुर्भाग्यपूर्ण होता है। और देखा जाता है कि कार्यवाहियों के नाम पर सिर्फ और सिर्फ कुछ हद तक जो दिखावा कहा जाए कि कागज़ों तक सीमित रहता है। क्योंकि अगर आज कार्यवाहियों की बात की जाए तो कार्यवाहियाँ किस तरह की हो रही हैं और क्या कार्यवाही हुई, जब इस पर बात उठती है तो शायद हमें यह समझ में आता है कि या तो कुछ हद तक कि का छोटी मोटी कार्यवाहियाँ और कार्यवाहियों के नाम पर सिर्फ और सिर्फ लीपा पोती। मैं दरअसल बात कर रहा हूँ उन ग्राम पंचायतों की जहाँ पर लाखों के भ्रष्टाचार होने में कोई कमी नहीं रहती, ख़ास तौर पर चाहे मनरेगा की बात करें या फिर चाहे उन तमाम विकास कार्यों की बात करें जहाँ पर किसी न किसी बहाने, किसी न किसी आड़ में जो है तो भ्रष्टाचार की एक कहानी लिखी दी जाती है। अब ऐसे में सवाल ये उठता है कि क्या भ्रष्टाचार करने वाला आखिर है कौन? भ्रष्टाचार करने वाला यानी कि अगर देखा जाए एक नज़रिए से तो कहीं ना कहीं उस पंचायत में रहने वाला या तो सरपंच होता है या फिर सचिव होता है, जिसे वित्तीय पावर बराबर मिली हुई होती है, क्योंकि पैसे कब, कहाँ और कैसे खर्च करने हैं इसका पूरा ब्यौरा पंचायत की देखरेख करने वालों के हाथों में होता है। और थोड़ी सी जवाबदेही और जिम्मेदार कौन होता है, आपको भी पता है कि इनके जो उच्च विभागीय अधिकारी जो होते हैं, क्योंकि अगर हम एक तरफ किसी कार्य की बात करें जहां पर यह देखा जाए कि अगर एक सड़क निर्माण होना है या फिर कोई भी ऐसा काम जिसको लेकर के यह कहा जाए कि विकास कार्य हो रहा है और उन कार्यों को देखते हुए उन कार्यों में कितना काम किया गया और कितना सही कितना गलत, क्योंकि आजकल देखा जा रहा है कि अगर समझिए कहीं दस लाख की रोड बनना है और दस लाख की रोड के नाम पर जो है तो सिर्फ और सिर्फ कई उसमें देखा जाता है कि सिर्फ और सिर्फ लीपा पोती नज़र आती है। लीपा पोती से मेरा मतलब है कि आपने देखा होगा कि कई बार जब हम यह देख रहे होते हैं कि पंचायतों में विकास कार्य होना होता है, उसमें देखा जाता है कि कितना गुणवत्ताविहीन कार्य किया जाता है। ऐसे में आखिर किसकी जवाबदारी बनती है और कौन इसका जवाबदार होता है? क्योंकि अगर जवाबदारी की बात करें तो जवाबदारी के नाम पर सिर्फ और सिर्फ यह देखा जाता है कि कुछ परसेंटेज कमीशन, कुछ हद तक मटेरियल्स का गायब होना और कुछ हद तक अधिकारियों की लापरवाही, ख़ास तौर पर उन अधिकारियों की लापरवाही जो कि इन सब चीज़ों के ज़िम्मेदार होते हैं, क्योंकि यह काम उनकी देख रेख में होना चाहिए, लेकिन ऐसा हो नहीं पाता, क्योंकि कुछ बेसिस परसेंटेज के जो कि इनका मुंह बंद करके रखते हैं, इनकी आंखें बंद होती हैं। हमने देखा कई बार पंचायतों में, जैसे हमने देखा कि मनरेगा के तहत काम चल रहा होता है, लोगों को मजदूरी मिलनी होती है और मजदूरी मिलने के साथ यह देखा जाता है कि मजदूरी भी किस तरह की, जैसे मैं बात करता हूँ कि अगर तीस मज़दूरों को रखा गया, उसमें यह देखा जाता है कि तीस मज़दूरों में दस ऐसे मज़दूर होते हैं जो काम कर रहे होते हैं और तीस बीस ऐसे मज़दूर होते हैं जिनके नाम पर सिर्फ और सिर्फ हाजिरी लग रही होती है। कहा जाए कि बाद में होता क्या है, तो मैं आपको बता दूं कि उन दस मज़दूरों के नाम पर जो है तो बराबर उनकी जो हाज़िरी है, जो उनका भुगतान है, वो तो बराबर मजदूरी का भुगतान हो रहा होता है। लेकिन मेन कहानी जो आती है कि जिन बीस मज़दूरों की मैं बात कर रहा हूँ, वो बीस मज़दूर ख़ास तौर पर यह देखा जाता है कि उनके जो खाते हैं, यानी कि जिस खाते में उनका मजदूरी भुगतान होना होता है, तो वो मजदूरी भुगतान कहीं ना कहीं पर देखा जाता है कि फ़र्जी तरीके से हो रही होती है, क्योंकि ना तो उस मज़दूर ने कहीं पर काम किया है और ना ही किसी तरह की उसकी कोई काम करने की सीमा है। लेकिन सिर्फ़ और सिर्फ ऐसे मज़दूरों के खातों का इस्तेमाल किया जाता है और बाद में उसी पैसे का बंदर बांट करते हुए चाहे सरपंच हों या सचिव हों, इन पे मिली भगत करके उन पैसों को बराबर खा जाते हैं। कई बार देखा गया, जैसे मैंने कहा आपसे कि अगर विकास कार्यों की बात करें तो 10 लाख की एक सड़क भ्रष्टाचार की भेंट चढ़ जाती है। सड़क में कितना गुणवत्तापूर्ण कार्य किया गया है, कितना नहीं किया गया, यह देखने वाला कोई नहीं होता है। क्यों? क्योंकि कुछ हिस्से की कमीशन ने उनकी आंख बंद कर रखी होती है, उनके कानों को बंद कर रखा होता है। क्योंकि अगर उन्होंने बराबरी से काम किया होता, अपनी जिम्मेदारियां निभाई होती, तो शायद उस सड़क निर्माण कार्य का कार्य बराबर सिस्टम से और गुणवत्तापूर्ण हुआ होता, लेकिन ऐसा नहीं हो पाता है। उसका सबसे बड़ा कारण क्या है? सबसे बड़ा कारण है कि कहीं ना कहीं पर देखा जाता है ऐसे ही तमाम कई कार्य होते हैं। ख़ासतौर पर जिस कमीशन के खेल की मैं बात कर रहा हूँ, आप सोचिए, अभी हाल फ़िलहाल हमने सोशल मीडिया में एक पोस्ट की कि तिरासी लाख का भ्रष्टाचार करने वाला एक सचिव, अगर सोचिए इतने लाखों का भ्रष्टाचार कर रहा है तो सोचिए पूरे मध्य प्रदेश के जो है तो क्या हालात होंगे।
कहने के लिए एक तरफ जो है तो हर दिन एक स्टेटमेंट मुख्यमंत्री जी का आ रहा होता है और वो यह कह रहे होते हैं कि कहीं भी अगर ऐसे भ्रष्टाचार की कोई भी शिकायत है तो हमें दीजिए, हम उन पर कार्यवाही करेंगे। लेकिन जब बात की जाती है कार्यवाहियों की, तो कार्यवाहियाँ कौन सी और किस तरह से की गई, यह बहुत ही महत्वपूर्ण विषय होता है। लेकिन कार्यवाहियों के नाम पर होता क्या है, आपको और हमको सबको बहुत अच्छे तरीके से पता होता है, क्योंकि कार्यवाहियाँ सिर्फ और सिर्फ खाना पूर्ति तक ही सीमित रहती हैं और वो कार्यवाहियाँ जो कि कहीं ना कहीं पर जो है तो सारे सिस्टम को फेलुअर साबित कर देती हैं। और जब फेलुअर साबित करती हैं तो फेलुअर साबित कैसे होता है यह भी बता देता हूँ, क्योंकि कहीं ना कहीं पर चुटपुट कमीशन को लेकर के सबने अपने अपनी भागीदारी बांध रखी होती है। हाँ, कहीं ना कहीं पर जब विपक्ष के नेता या कोई भी ऐसा व्यक्ति जो उस काम से संतुष्ट नहीं है, जब वो शिकायत दर्ज कराता है और उस शिकायत को लेकर के एक मुद्दा उठाया जाता है कि इस काम में गुणवत्ता विहीन कार्य पाया गया है, तब जा कर के थोड़ा सा अमल किया जाता है और कहीं ना कहीं पर उससे जिम्मेदार अधिकारी हों, सरपंच हों या सचिव हों, उन्हें सिर्फ और सिर्फ एक शो काज नोटिस जारी किया जाता है कि आपने ऐसा क्यों किया और लिखित कारण मांगा जाता है। सिर्फ इतनी कार्यवाही होती है। जबकि अगर देखा जाए एक नज़रिए से तो सोचिए कि अगर छोटी मोटी पंचायतों से लेकर के इस तरह की कार्यवाहियाँ चल रही हैं या जो चल रहा है, तो उसको लेकर के कहीं ना कहीं पर बड़े पायदान पर बड़ी कार्यवाहियाँ होनी चाहिए थी, क्योंकि यह कहीं छोटी सी बात नहीं बल्कि एक निचले स्तर से लेकर के ऊपर के उस स्तर तक जहाँ पर पैसे का भारी मात्रा में खेल चल रहा होता है। अब बात आती है कि इन पर रोकथाम कैसे और कौन लगाएगा। तो जब बात आती है रोकथाम लगाने की, तो शायद हमें सिर्फ एक ही बात पता चलती है कि जिम्मेदार अधिकारियों का या तो ट्रांसफ़र हो चुका होता है और या तो सिर्फ उनके नाम पर रिकवरी निकाली जाती है। तो क्या रिकवरी निकाल देने तक जो है तो सारी बातें ख़त्म हो जाती हैं, या रिकवरी निकलने के बाद सामने वाला दोबारा उस भ्रष्टाचार को दोहराता नहीं है। आए दिन हम देख रहे होते हैं सोशल मीडिया में खबरें दौड़ रही होती हैं कि आज फला फला व्यक्ति को जो है तो रंगे हाथों पकड़ा गया, लेकिन कार्यवाही के नाम पर होता क्या है, जबकि ऐसे लोगों को जो सरकार का पैसा, यानी कि सरकार के पास जो पैसा है वो कहीं ना कहीं पर हमारे और आप जैसे लोगों का ही पैसा होता है, इस बात को इनको कौन याद दिलाए। क्योंकि गहराई की बात ये होती है कि कहीं ना कहीं पर सरकार के पास अगर पैसा आ रहा है तो हमारे देश के रहवासियों के टैक्स का, हमारे प्रदेशवासियों के टैक्स का ही पैसा होता है, जो सरकार हमारे लिए या कहा जाए कि उन ग्रामीण क्षेत्रों के लिए या फिर नगर पालिकाओं के लिए जो है तो कहीं ना कहीं पर उस क्षेत्र के रहवासियों के विकास कार्यों के लिए सरकार फंड देती है।
और जब सरकार इतना पैसा खर्च कर रही होती है तो वो पैसा आखिर आया कहाँ से? तो कहीं ना कहीं पर इस बात का महसूस हमें तब हो पाता है जब पूरा वक्त बीत चुका होता है। अब आप सोचिए कि भ्रष्टाचार के खेल की जो चरम सीमा है वो कहाँ तक पहुँच चुकी है, सारी हदें पार कर चुका, क्योंकि सिस्टम ने कहीं ना कहीं पर अपनी आंखें बंद कर रखी है। हर रोज़ एक स्टेटमेंट सिर्फ आता है कि भ्रष्टाचारियों पर कार्रवाई होगी। ऐसे भ्रष्टाचारी अधिकारियों की बात करें, चाहे सरपंचों की बात करें या सचिवों की बात करें, या फिर किसी ऐसे पार्षदगण की बात करें, या फिर किसी ऐसे अध्यक्ष की बात करें जिन्होंने लगातार भ्रष्टाचार को कायम कर रखा था, अपने अपने कार्यकाल में लोगों ने अच्छा भ्रष्टाचार किया और कार्रवाई के नाम पर सिर्फ रिकवरी। तो क्या रिकवरी होना इससे भ्रष्टाचार समाप्त हो जाएगा, या फिर कहीं ना कहीं पर कहा जाए कि ये उन भ्रष्टाचारियों के लिए एक अभयदान का काम करता है। तो मैं कहना चाहूँगा सिर्फ इतना ही कि अगर सिस्टम कहीं पर बना हुआ है तो उस सिस्टम की अनदेखी ना की जाए और सिस्टम सहित कहा जाए कि अगर देखें तो हर उस आलम को लेकर के हमें चलना चाहिए और देखना चाहिए कि कहाँ पर क्या सिस्टम बनता चला जा रहा है, क्योंकि भ्रष्टाचार का ये आलम ना तो कभी समाप्त हुआ है और ना कभी होने वाला है। जहाँ पर पहले चार गुना भ्रष्टाचार होता था, आज वहाँ पर दस गुना ज़्यादा और भ्रष्टाचार हो रहा है। ना तो भ्रष्टाचार कम हुआ और ना ही लोगों की शिकायतें कम हुई और ना भ्रष्टाचारियों ने अपने भ्रष्ट कार्यों पर लगाम लगाई। तो ये कैसा सिस्टम है? तो चलिए देखते हैं आने वाले समय पर जो है तो और क्या होने वाला है, क्योंकि अभी 2023 आने को है और 2023 में विधानसभा चुनाव होने को है। तो चलिए ऐसी कुछ चर्चाओं के साथ मैं विराम देना चाहूँगा और अगली कड़ी में हमारी मुलाकात फिर होगी। मैं राजकुमार विश्वकर्मा, धन्यवाद।